ये कहानी है एक शख्स की जिसके पास सुपर पावर है, बट जहाँ वो इस पावर से परेशान था वही उसी पावर का इस्तेमाल अच्छे काम में भी होता है। अब कौन से काम में होता है, क्या होता है, जानने के लिए पूरा वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। सो मूवी की स्टार्टिंग में देखते हैं एक बंदा दीवार में पेंटिंग करता है। दूसरी तरफ ड्रामे का मेन लीड डोंग एक नेटवर्क मार्केटिंग स्कीम की मीटिंग अटेंड करता है। तभी वहाँ पुलिस रेड मार के सबको पकड़ने लगती है तो छुप जाता है क्योंकि वो भी एक पुलिस वाला रहता है। फिर अंडर कवर ऑफिसर बन के वो लोग के बॉस को पकड़ने की एक्टिंग करता है, जिसकी वजह से उसको कैप्टन से बहुत कुछ सुनना पड़ता है। फिर डोंग बोलता है कि एक तो पुलिस वाले जिंदगी जोखिम में डाल के क्रिमिनल को पकड़ते हैं, ऊपर से सैलरी इतना कम, तो साइड में कुछ कर लिया एक्स्ट्रा पैसे के लिए तो क्या हो गया, बोल के चला जाता है। फिर उस तरफ देखते हैं जून को जो पेंटिंग करता है। फिर वहीं पर डोंग आके सुसु करने लगता है और ऊपर से जून को भाषण देता है कि पेंटिंग तो अच्छा कर रहे हो बट इलीगल है, संभल के रहना, कहीं अगली बार पकड़ ना लूं। तो जून बोलता है कि तुम जो कर रहे हो वो लीगल है क्या? गुस्से में जैसे ही डोंग उसको हाथ पकड़ता है वैसे ही जून बोलता है पुलिस वाला, और फिर उसकी आंख में पेंट स्प्रे डालकर भाग जाता है। फिर डोंग स्प्रे बॉटल लेके पुलिस स्टेशन जाता है। वहां पर उसको एक बोलता है कि एक की माँ आई हुई है जो अपनी बेटी को ढूंढ रही है, बट हम लोग रिपोर्ट नहीं लिख सकते हैं क्योंकि 24 घंटे अभी नहीं हुआ है, इसलिए समझाकर भेज देना। फिर वो कोशिश भी करता है बट उसकी माँ पूछती है कि मेरी बच्ची सही रहेगी ना। फिर ये लोग की मीटिंग के टाइम डोंग बच्चे के केस के बारे में बोलता है कि हो सकता है कि वो किडनैपिंग वाला होगा। सारे पुलिस वाले बोलते हैं कि वो कहीं गई होगी, आ जाएगी घर पर, बट डोंग बोलता है कि एक घूमी हुई बच्ची का केस दूसरे सारे केस के बराबर है। तब जाके उसका कैप्टन उसको परमिशन देता है कि नेटवर्क मार्केटिंग करने से तो अच्छा ही कि तुम इस केस के बारे में और तह तक जाओ। फिर डोंग छानबीन करना शुरू कर देता है। उधर देखते हैं कि एक गार्डन में कुछ बच्चे सिगरेट पीते रहते हैं, तभी वो लोग वहाँ पर एक लाश को देखते हैं। फिर पुलिस लोग आकर देखते हैं तो मालूम पड़ता है कि वो वही लड़की है जो गुम हो चुकी भी थी। डोंग को बड़ा अफसोस होता रहता है। पुलिस लोग बोलते हैं कि लाश को देखकर लग रहा है कि कुछ टाइम उसको फ्रिज में रखा गया था एंड ना कोई पैसे की डिमांड किया किलर ने और ना ही कुछ ज़्यादा मारपीट के निशान है। जो बिना वजह मारते हैं वो साइको होते हैं। फिर उसकी मॉम आती है, अपनी बेटी को देखकर बहुत रोती है। फिर पुलिस का चीफ कैप्टन को बोलता है कि एक स्पेशल टीम बनाकर इसको सबसे पहले सॉल्व करो और जो इंचार्ज रहता है इस केस का मतलब डोंग को सस्पेंड कर देते हैं। डोंग जाकर सबको चिल्लाता है, जब मैंने बोला कि केस देखो तब तुम लोग ध्यान नहीं दिए, तो अब मुझे सस्पेंड क्यों किया जा रहा है, मैं इस केस का इंचार्ज रहूंगा। फिर जब वो अब घर पे न्यूज़ देखता रहता है तब क्राइम सीन देखकर उसे याद आता है कि ऐसे ही सेम उसने वो दीवार की पेंटिंग में भी देखा था, तो वहाँ पर जाकर क्राइम सीन की सारी फोटो मैच करता है। फिर देखता है कि एक बिल्डिंग है जिसका नाम हैप्पीनेस लिखा है, उसमें एक आदमी जा रहा है। तभी एक आंटी आकर उस पर वाइट पेंट मारने लगती है। उनको समझाता रहता है कि रहने दो, ये बहुत बड़ा सबूत है, बट वो नहीं सुनती क्योंकि डोंग के पास पुलिस ऑफिसर का बैज भी नहीं होता है, इसलिए वो फोटो खींचकर सबूत जमा करता है। उसी के बीच में उसकी उस आंटी से झगड़ा हो जाता है क्योंकि उनको लगता है कि उसकी फ़ोटो खींच रहा है। फिर वो बैठकर सोचता रहता है कि कहाँ देखा हूँ ये बिल्डिंग, कहाँ देखा हूँ। तभी एक छोटी बच्ची आती है और वो बताती कि ये बिल्डिंग तो पीछे ही है।
डोंग मदद करने के लिए उस लड़की को एक सीटी देता है और बोलता है, कभी भी कोई अनजान आदमी तुमसे बात करना चाहे तो सीटी ज़ोर से बजाना। फिर वो उस बिल्डिंग में जाकर चेक करता है, फिर देखता है कि वहाँ के कबर्ड में उसी बच्चे का बैग रखा हुआ है। जैसे उसको लेने जाता है तभी पीछे से किलर आकर उस पर हमला करता है। दोनों लड़ाई करते हैं, उसी के बीच में किलर को पीछे चोट लग जाती है। डोंग उसका चेहरा नहीं देख पाता है, फिर वो भागता है। तो डोंग उसके पीछे भागता है, बट फिर वो आगे जाके उसको खो देता है। फिर वापस आकर देखता है कि सारी पुलिस आ चुकी है एंड वो लोग पहले से ही बैग के सबूत ले रहे हैं। डोंग वो लोगों को सब कुछ समझाने की कोशिश करता है, बट किसी को उस पर यकीन नहीं होता है। एंड फोटो जो उसने लिया था उसमें से वो आंटी दिखती है। फिर वो टेंशन में पुलिस स्टेशन बैठा था, तब उसकी नज़र पेंट स्प्रे पे पड़ती है। फिर उस दुकान पर जाकर उसके बारे में पूछता है, तब दुकान वाला जून के बारे में बताता है कि वो थोड़ा अजीब सा था। फिर वो अपने दोस्त के साथ उसके घर जाता है। डोंग वहाँ जाके जून को पकड़ के पूछता है कि तुमने लड़की को क्यों मारे। तब वो देखता है कि उसके पीछे कोई चोट का निशान नहीं है, मतलब ये किलर नहीं है। तभी डोंग को शक रहता है कि इसको आखिरकार क्राइम सीन के बारे में कैसे पता चला। तो रात में उसका पीछा करता है, देखता है कि वो जाकर पेंटिंग को मिटा रहा है। तो फिर वो दोनों उसको पकड़ते हैं और उसका मोबाइल चेक करते हैं। वहाँ पर वो लोग को एक नाम मिलता है, सियोंग। तो डोंग समझता है कि वो जुन का साथी होगा। फिर डोंग जाकर देखता है कि वो एक लड़की है एंड वो जुन के साथ हाई स्कूल में पढ़ती थी। पाँच साल से दोनों एक दूसरे से नहीं मिले थे क्योंकि जून सिंह को बोल रहा था कि वो अमेरिका जा रहा है। फिर उसी के रूम में एक पेंटिंग मिलता है जो जून ने उसको दिया था। यहाँ नीचे गाड़ी में डोंग का दोस्त जून के साथ रहता है। तभी जून उसका हाथ पकड़ के उसके बारे में बताने लगता है। तो जोर से आवाज़ आती है तो डोंग आकर देखता है कि जून गायब हो गया है। फिर उसको पुलिस स्टेशन से मैसेज आता है कि फिर से किडनैपिंग की कोशिश की गई है, पुलिस स्टेशन पर सभी आओ। फिर डोंग पुलिस स्टेशन जाकर देखता है कि एक बच्ची बताती है कि एक आदमी उसको बोला था कि मेरे डॉगी को देखने के लिए बीमार है, मुझे गाड़ी के अंदर बुला रहा था बट मैं नहीं गई क्योंकि मुझे कुछ गड़बड़ लग रही थी, वो डॉगी फ्रोजन था। वहाँ देखते हैं कि वही छोटी लड़की जा रही थी, उसके साथ भी वैसा ही होता है। फिर वो जैसे ही डॉगी को टच करने जाती है तो उसका हाथ पकड़ के उसको इंजेक्शन देने लगाता है, तो लड़की जल्दी से वहाँ से भागती है। फिर उसका गाड़ी में उसका पीछा करता है। लड़की घर पर जाकर अपने बाप को बोलती है कि मेरा कोई पीछा कर रहा है, बट उसका शराबी बाप उसकी नहीं सुनता और बोलता है मेरे लिए और शराब लेके आओ। वो बच्चे डर डर के बाहर जाती है। फिर जैसे ही उसको उठाने जाता है वो सीटी बजाती है। फिर पड़ोसी लोग कंप्लेन करते हैं। वहाँ डोंग पहुँच के सीटी देखते हैं तो समझ जाता है कि वही छोटी बच्ची है। तो जल्दी से जाके जुन को बोलता है कि अगर तुमने नहीं मारे हो तो ये भी तो पता होगा कि वो लड़की कहाँ है, बताओ मुझे तुमने वो पेंटिंग कैसे बनाया। वो बोलता है मैंने इमेजिनेशन से बनाया। तो डोंग उसको बहुत मारता है। फिर जुन उसका हाथ टच करके बोलता है कि तुम्हें लगता है कि अगर तुम गुमी हुई बच्ची को ढूंढ लोगे तो तुम्हारा मरा हुआ भाई वापस आ जाएगा। उसके भाई का नाम भी बता देता है, जिससे डोंग हैरान और डर जाता है तो वहाँ से भाग जाता है।
फिर घर पर जाकर वो गम के मारे बहुत पीता है एंड रोता रहता है। फिर वो जाता है सियोंग से मिलने, जो टीचर रहती है आर्ट की। फिर डोंग वहाँ के बच्चों को समझाता है कि कोई अनजान मदद मांगे तो मदद नहीं करना, क्योंकि बड़े लोग की मदद बच्चे नहीं करते। फिर वो पेंटिंग दिखा के पूछता है तो सियोंग बोलती है कि ये बर्ड आई व्यू है जो इमेजिनेशन से बनाया है। फिर जब उसको मालूम होता है कि ये पेंटिंग जून ने बनाया है, वो भी क्राइम सीन पता होने से पहले, तो वो शॉक हो जाती है, क्योंकि उसको तो लगा था कि जून अमेरिका में होगा। डोंग बताता है कि मैंने बचपन में अपना भाई खो दिया था, इसलिए मैं पुलिस वाला बना एंड इस बारे में किसी को नहीं बताया था, बट जून को मालूम है। मुझे जानना है कि जून क्या क्या जानता है ताकि मैं सारे बच्चों को बचा सकूं। फिर पहले का दिखाता है जहाँ पर जून पेंटिंग कर रहा था, तभी कुछ लड़के आके उसको तंग करते और बोलते कि मैंने सुना कि तुम किसी चीज़ को छू कर उसका पास्ट जान लेते हो। तब सियोंग वो लोग को रोकती है तो वो सियोंग पर हाथ उठाता है। जून उसका हाथ पकड़ के उसका पास्ट बताता है तो वो डर जाता है। फिर ऐसे ही पता चलता है कि जून के पास साइकोमेट्री पावर है। सियोंग बताती है कि उस इंसिडेंट के बाद जून स्कूल छोड़ दिया। फिर मुझे खबर मिली थी कि उसकी मॉम की डेथ हो गई थी। तो फिर पहले का दिखाता है जहाँ पर जून अपनी मॉम को बताता है कि मुझे भी अपने डैडी की तरह पास्ट का दिखता है। ये सुन के उसकी मॉम डर जाती है एंड अपने बेटे को टच तक नहीं करती है। इसी वजह से उनका एक्सीडेंट हो जाता है। यही रीज़न की वजह से जून अपने आप को दोषी समझ के सबसे अलग रहता है। फिर वहाँ डोंग जाता है और उसको समझाता है कि तुम्हारी वजह से तुम्हारी मॉम नहीं मरी, इसलिए खुद को दोषी देख के अंधेरे में रहना छोड़ दो। तभी कुछ लोग आके जून का घर तोड़ते हैं तो डोंग खुद को जून का बड़ा भाई बोल के वो लोग को मार के भगाता है, फिर खुद ही बेहोश हो जाता है। तो जून उसकी देखभाल करता है। फिर जब वो बेचैन था तो जून उसको टच करके थोड़ी बहुत उसकी मन की चीज़ें देख लेता है। फिर उसको पूछता है कि मैं तुम्हारी कैसे मदद कर सकता हूँ। तब डोंग उसको कपड़ा देता है उस मरी हुई लड़की का। तब जून भी बताता है कि उसने वो क्राइम सीन उसके कबूतर से देखा था, बट वो स्टेशन में रिपोर्ट नहीं कर सकता था, इसलिए वो पेंट करता रहता है ताकि कोई उसको देख ले। फिर जून वो कपड़ा टच करके देखता है तो उसे दिखता है कि वही लड़की छोटे बॉलों के बीच में है एंड किलर उसकी फोटो खींचकर हंस रहा था। देखते देखते वो बेहोश के कगार पर आ जाता है तो डॉन उसको संभालता है। उधर पुलिस स्टेशन में डिटेक्टिव लोग बात करते हैं कि जैसे निशान बॉडी से मिला है वैसे ही फ्रिज के बारे में। तभी डोंग आकर वो लोग को बोलने लगता है कि कपड़े में से प्लास्टिक का मटेरियल मिला है जो बॉल में पाया जाता है, तो हमें ऐसी जगह ढूंढनी पड़ेगी जहाँ पर ऐसा फ्रिज और ऐसे बॉल होते हो। तो डे केयर सेंटर में जाकर चेक करते हैं और ऐसे किलर मेमोरी के लिए फ़ोटो भी खींचते तो मोबाइल ज़रूर चेक करना। फिर सारी पुलिस छानबीन करना शुरू कर देते हैं बट कुछ भी नहीं मिलता। यहाँ ये दोनों की नज़र रेस्टोरेंट पर पड़ती है जहाँ पर वही प्लास्टिक के बॉल एंड सेम मॉडल का फ्रिज मिलता है। जब ओनर के बारे में पूछते हैं तब वो गाड़ी से आता है तो डोंग उसे उसका मोबाइल मांगता है देखने के लिए, तो वो बहाने से अपनी गाड़ी में मुझाकर मोबाइल को पानी से धोता रहता है। डोंग उसको रोकने की कोशिश करता है इसी वजह से गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है। फिर कैप्टन देखता है कि उसके मोबाइल में लड़कियों की फ़ोटो है, मतलब ये सस्पेक्ट नहीं रहता है।
फिर वो लोग को एक बैड न्यूज़ मिलती है कि जिस लड़की की डेथ हुई थी उसकी मॉम डिप्रेशन की वजह से खुद की जान ले ली है। सारा जहां ये सब देख के अफसोस कर रहा था, वहीं पर ये वेटरनरी डॉक्टर देखकर हंस रहा था। तभी उसको एक डॉगी काट लेता है तो वो उसको इंजेक्शन लगा के फ्रीजर में डाल देता है एंड इसके पीछे चोट के निशान भी होते हैं, मतलब यही किलर है। उधर पुलिस स्टेशन में कैप्टन डोंग के बोलता है कि मैं लैब में गया था तो मुझे मालूम पड़ा तुम वहाँ गए ही नहीं थे, फिर तुम्हें लैब से पहले कैसे पता चला कि उस कपड़ों में प्लास्टिक है। डिटेक्टिव हान भी बोलता है कि उस बिल्डिंग में मैंने तुम्हें देखा था, तुमने वो जगह को पहले ढूंढ निकाले थे। वो दोनों उस पर प्रेशर डालते हैं कि हम लोगों को भी बताओ तुम्हें ये सारी चीज़ें हमसे पहले कैसे पता चली एंड तुम्हें कौन इन्फॉर्मेशन दे रहा है। फिर पहले का दिखाता है कि जून डोंग की मदद करने के बाद उससे प्रॉमिस भी मांगता है कि मेरे बारे में तुम किसी को भी नहीं बताना, बट डोंग के पास कोई रास्ता नहीं रहता है तो वो बता देता है। फिर पुलिस लोग जाकर जून को अरेस्ट करके लेके आते हैं। डोंग सबको बताने की कोशिश करता है कि ये साइकोमेट्रिक पावर है, बट वो लोगों को समझ में नहीं आता। जून बहुत गुस्से में रहता है क्योंकि उसने जिस पर भरोसा किया था वही उसको धोखा दे दिया था। फिर डोंग अंदर जाके बोलता है कि इसको वापस से टच करके इन्फॉर्मेशन दो तभी तुम्हें यहाँ से निकल जाने दे, बट वो गुस्सा रहता है तो वो टच ऐसा करता है कि जिससे उसके मुंह से खून निकलने लगता है एंड वो कुछ ना बताकर बोल देता है कि वही किलर है। डोंग उसको चिल्लाता रहता है कि झूठ मत बोलो, बट उसको लेकर चले जाते हैं। डोंग को अपने किए हुए पे पछतावा होता है तो पुलिस की गाड़ी को जाकर ठोकर मारता है। फिर जून गन लेकर निकलता है और बोलता है कि तुम मेरा इस्तेमाल करना चाहते थे ना शुरू से ही, मुझे अकेले रहने देते, क्यों आए थे मेरे पास। डोंग उसको सॉरी बोलता रहता है। वो बोलता है ये सारी गलती मेरे हाथ की है, इसने मेरी माँ को भी मार दिया और अपने हाथ पर गोली चलाने जाता है। तभी डोंग उसको चमाट मार के बोलता है कि होश में आओ, तुम्हारी वजह से कोई नहीं मरा है, मुझे एक और चांस दो, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा। फिर उसको लेकर जाता है, सारी पुलिस की गाड़ी उसके पीछे भागती है। डोंग बोलता है कि अगर हमें जेल नहीं जाना है तो उससे पहले किलर को ढूंढना पड़ेगा। फिर उसका दोस्त कॉल करके बुलाता है और बताता है कि ये सारी फ्रिज वही मॉडल की है, तो अगर किलर सेकेंड हैंड में बेचा होगा तो यहीं पर होगा, बट बात यह है कि बहुत सारी फ्रिज है। तो जून जाता है चेक करने के लिए। डोंग उसको रोकता है क्योंकि उस चेक करने पर हो सकता है उसकी हालत और ख़राब हो जाए, बट वो तभी रेडी रहता है मदद करने के लिए। डोंग बोलता है कि ये हाथ किसी की जान नहीं लिया है बल्कि लोगों को बचाने के लिए है। फिर उसको आखिरकार वो फ्रिज मिल जाता है। वहाँ वही डॉक्टर जाता है और उस लड़की को खाना देता है। फिर उसके जख्म देखता है तो मरहम पट्टी करने के लिए उठता है। तभी वो बच्ची उसको धक्का देके बाहर भागती है और दरवाज़ा लॉक करके मेन डोर खोलने की कोशिश करती है। यहाँ ये लोग को एड्रेस मिल जाता है बट फ्लोर नंबर नहीं मिल पाता है। वहाँ वो दरवाज़ा तोड़ के उस लड़की के पास जाता है। यहाँ ये लोग बिल्डिंग के पास पहुँचते हैं। डोंग बोलता है कि अपने दोस्त को कि तुम एक से दस फ्लोर तक देखना, मैं ग्यारहवें से शुरू करता हूँ, हर एक दरवाज़ा ठोक ठोक कर देखना, कहीं भी कुछ भी गड़बड़ लगे तो मुझे बताना।
और जून को बोलता है कि तुम गाड़ी में रहना, अगर हम लोग आधे घंटे तक वापस नहीं आते हैं तो पुलिस को कॉल करना। ये दोनों ढूंढना शुरू कर देते हैं। थोड़ी देर बाद जून बिल्डिंग में जाता है, तभी वो डॉक्टर भी जाता है लिफ्ट में। एंड डॉक्टर बीसवें फ्लोर पर क्लिक करके हंसता रहता है मोबाइल देख के। जून उसकी हंसी सुनकर समझ जाता है कि ये वही है। जब डॉक्टर उससे पूछता है कि तुम कौन से फ्लोर पर जाओगे तो वो भी बोलता है कि बीस फ्लोर पर। जून जल्दी से मैसेज करके डोंग को बोलता है कि बीस फ्लोर पर जाओ, तो डोंग जल्दी से सीढ़ियों से जाता है। इधर डॉक्टर पूछता है कि तुम यहाँ रहते हो, तो जून बोलता है कि नहीं, मैं अपने दोस्त से मिलने आया हूँ। उधर डोंग उसके घर पहुँच जाता है, उसका लॉक तोड़ के अंदर घुसता है। इधर ये लोग बीस फ्लोर पर पहुँचते हैं तो डॉक्टर वापस से लिफ्ट बंद करके बोलता है कि बीस फ्लोर पर तो सिर्फ मेरा घर है, तुम कौन हो? जून डर जाता है। फिर डोंग को जून का कॉल आता रहता है तो वो उससे बात करते हुए बाहर जैसे ही आता है डॉक्टर उसके पेट में चाकू डाल देता है। उधर देखते हैं कि जून घायल पड़ा हुआ है लिफ्ट के पास। इधर डोंग उससे लड़ने की कोशिश करता है बट वो उसके जख्म में पूरा हाथ डाल के उसको और दर्द देता है। फिर वो बच्ची के बारे में पूछता है तो वो बोलता है कि उसको तो मैंने पहले ही मार दिया हूँ। तो डोंग भड़क जाता है बट चाह के भी कुछ नहीं कर पाता है। जब डोंग रीज़न पूछता है कि क्यों कर रहे हो ये सब, तो वो बोलता है कि ऐसे ही छोटे बच्चे हो या फिर जानवर तभी अच्छे रहते हैं जब वो बात सुनते हैं। अब ऐसे कुछ जानवर हैं जो मेरे को काटते हैं तो मेरे पास कोई और दूसरा रास्ता नहीं रहता उनको मारने के अलावा। फिर चाकू लेके जाता है डोंग को मारने, तभी जून आकर उसे रोकता है और उसका हाथ पकड़ के देखने की कोशिश करता है कि कहाँ है वो लड़की। फिर उसको धक्का देते हुए बिल्डिंग के नीचे लटका देता है। फिर हाथ पकड़ जाने की कोशिश करता रहता है, उसके नाक से खून निकलने लगता है। डोंग चिल्लाता रहता है कि जाने दो उसको, नहीं तो तुम मर जाओगे। बट वो पूरी कोशिश करता है और फिर देखता है कि उसने उस बच्ची को इंजेक्शन दे के प्लास्टिक बैग में लपेट के फ्रीजर में डाला है जो इसी बिल्डिंग में है। फिर डोंग उसको पकड़ के दोनों को ऊपर खींचता है। जून उसको सब कुछ बता देता है और बोलता है कि ये हाथ लोगों को बचाने के लिए, तुमने ही बोले थे ना। वहाँ पुलिस लोग उसकी क्लिनिक में पहुंचकर लड़की को बचा लेते हैं। फिर डोंग हॉस्पिटल में एडमिट रहता है और फोन पे सबको चिल्लाता है कि जान जोखिम में डाल के बच्ची को बचाया और कोई मुझसे मिलने भी नहीं आया। फिर उसके डिस्चार्ज करते टाइम नर्स उसको बताती कि तुम्हारा भाई आया हुआ था जो पूरी रात रहा था, फिर उसके बाद चला गया। डोंग समझ जाता है कि ज़रूर जून आया होगा करके। फिर उसके घर जाता है, देखता है कि पूरा घर खाली हो गया है एंड कॉल भी नहीं लग रहा है। फिर कुछ दिन बाद जब वो काम पर रहता है तब वो देखता है कि ग्रेफिटी पेंटिंग को तो अंदर जाकर देख एक पेंटिंग क्राइम सीन जैसा लग रहा था। वो देखकर वो समझ जाता है कि ये काम ज़रूर जून का होगा एंड यहीं पर मूवी ख़त्म हो जाती है। तो आपको ये मूवी कैसी लगी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं और ऐसे ही थ्रिलर कोरियन मूवी के लिए भी कमेंट करें। सो मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ। Till the time bye, take care.